परिचाय पिता जी हमारे घर का दर्वाजा कितना कमजोर और रूखा देख रहा है हाँ बेटे ये दर्वाजा आठ से दस वर्ष पुराना है किन्तु पिता जी ये दर्वाजा इतना कमजोर क्यों हो गया है बेटे ये संक्शारण के कारण हुआ है संग्शारण वो क्या होता है पिता जी? बेटे, संग्शारण वायो मंडल में उपस्थित नमी तथा अन्य कैसों की अभिक्रिया द्वारा धातूं को उनके अनेच्चिक योगिकों में रुपांतरित करने का मंद प्राक्रम है ये दर्वाजा लोहे से बना है तथा संग्शारण लोहे को शूरे निक्षेप में बदल देता है यही कारण है कि ये इतना पुराना तथा कमजोर दिख रहा है अच्छा पिता जी, अब मुझे संग्शारण के बारे में पता चल गया है पिताजी, क्या आप मुझे इसके बारे में और अधिक बता सकते हैं? हाँ बेटे, और अधिक जानने के लिए आज हम लोग वैदुत रसायन के बारे में अध्यान करेंगे उत्येशे इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे वैदुत अपघटन को परिभाशित करना वैदुत अपघटन की क्रियाविधी का विशलेशन करना फैराडे के वैदुत अपघटन के नियम को समझना बैटरी को परिभाशित करना बैटरियों के प्रकारों को परिभाशित करना इधन सेल के बारे में चानना संग्शारण को परिभाशित करना जंग लगने के वैदुत रासायन सिध्धांत का विशलेशन करना और संग्शारण के रोक्थाम की व्याख्या करना वैदुत अबघटन वैदुत अबघटन के प्राकरम को वैदुत अबघटनी सेल वो पात्र जिसमें वैदुत अबघटन का प्राकरम संपन होता है वैदुत अबघटनी सेल कहलाता है इसमें एक वैदुत अबघटनी टैंक होता है जो किसी अचालक पदार्थ की बनी होती है वैदुत अबघटे द्रव अवस्था में या जलिये रूप में वैदुत अबघटनी टैंक में लिया जाता है तथा इसमें दो इलेक्ट्रोनिक चालक निमजित होते हैं इलेक्ट्रोडों को दिश्ट धारा के स्रोज से संपर्कित कर दिया जाता है वैसे इलेक्ट्रोड जो बैटरी के रण सिरे से संपर्कित होता है कैथोड कहलाता है तथा बैटरी के धन सिरे से संपर्कित इलेक्ट्रोड एनोड कहलाता है वैद्वत अबघटन की क्रिया विधी जब किसी वैद्वत अबघट को किसी उचित विलाइक में घोला जाता है या द्रव अवस्था में लिया जाता है तो ये दो आवेशित कड़ों में तूटता है जो आयन कहलाता है जब विद्वत धारा प्रवाहित की जाती है तो आयन आरोपित विभुवांतर के प्रती अनुक्रिया करते हैं तथा विप्रीत आवेश वाले इलेक्टोडों की ओर गती करते हैं अता रिन आवेश कैथोड की ओर तथा धन आवेश एनोट की ओर चला जाता है अपने नियत इलेक्टोट पर पहुँचकर आयन अपना आवेश त्याक कर उदासीन कन बनाते हैं रिन आवेश कैथोट से इलेक्ट्रोन ग्रहन करते हैं जबकि धना वेश एनोट को इलेक्ट्रोन प्रदान करते हैं आता एनोड पर आक्सी करण जबकि कैथोड पर अफकरण होदा है। वैदुत अबघटन के उत्पाद मुख्यता निम्नकारगों पर निर्भर करते हैं। वैदुत अबघट के पदार्थ की प्रकृति यदि वैदुत अबघटन वैदुत अबघट की द्रव अवस्था अथवा जलिये विलियन में होता है, तो इलक्टोडों पर निर्मित उत्पाद भिन्न होते हैं। वैदुत अबघट में प्रयुक्त इलक्टोडों के प्रकार। यदि प्रयुक्त इलक्टोड अक्रिय है तो ये अभिक्रिया में भाग नहीं लेता है या यदि इलक्टोड अभिक्रिया शील हों तो ये इलक्टोड अभिक्रिया में भाग लेता है तब वैदुत अभघटन के उत्पाद भिन होते हैं वैदुत अबघटन के उत्पाथ, वैदुत अबघटनी सेल में उपस्थित, विभिन आॉक्सी कारक एवं अपचायक स्पिशीज एवं उनके मानक इलेक्ट्रोड विभुवों पर निर्भर करते हैं जब कोई वैदुत रासायने का भिक्रिया, कतिकी ये रूप से इतने धीमे होती है कि ये घटित होता कतित नहीं होता है, तो कुछ अधिरिक्त विभाव, जिसे अधी विभाव कहते हैं, ऐसे प्राक्रम को घटित होने के लिए लगाना पड़ता है विलियन का सांदरन भी वैदुत अबघटन के उत्पात को प्रभावित करता है फेराडी के वैदुत अबघटन के नियम फेराडी के वैदुत अबघटन के प्रतम नियम किसी एलेक्टोट पर निक्षेपित, मुक्त या घुले पदार्थों की मातरा, वैद अभगत दे मिलियन या गलित प्रवाहिद विद्दधारा की मातरा के समानुपाथी होदी है। M, Q के सीधे समानुपाती होती है, जहां M, निक्षेपितिया, गुले पदार्थों की मात्रा है, Q, विद्धधारा की मात्रा है, हम जानते हैं कि Q बराबर IT है, M भी IT के सीधे समानुपाती होती है, इसे इस प्रकार भी लिखा जा सकता है, M बराबर Z IT, जहां Z पदार्थ का वैदुत रसायनिक तुल्यांक कहलाता है, किसी वैदुत अबघटे, गलित या विलियन से प्रवाहित, एक कुलोंग की विद्धारा से, निक्षेपित या घुले पदार्थों की मात्रा को Z से भाशित करते हैं, फैराडे के वैदुत अबघटन के दुथिये नियम, जब भिन्न भिन्न वैदुत अबघट से होकर विद्धारा की समान मात्रा को प्रवाहित किया जाता है, तो इलेक्ट्रोडों पर मुक्त पदार्थों की मात्राएं उनके रासायनिक तुल्यांक के द फैराडे के वैदुत अबघटन के नियम पर उधारण चलिए, फैराडे के वैदुत अबघटन के नियम पर एक उधारण लें किसी धात्विक पात्र जिसका कुल प्रिष्ठी एक शेत्रफल 900 वर्ग सेंटीमीटर है, पर 0.5 एंपियर की विद्ध धारा को दो घंडे तक प्रवाहित करने पर सिल्वर का विद्ध निक्षेपन होता है निक्षेपित सिल्वर की मुटाई ग्याद कीजिए चलिए इसका हल देखें यहां दिया हुआ मान है ए पराबर 900 वर्ग सेंटीमीटर आई पराबर 0.5 एंपियर हम जानते हैं कि निक्षेपित सिल्वर का द्रवे मान एम पराबर ZIT से प्राप्त होता है इन मानों को रखने पर हमें M पराबर 4.09 ग्राम घं सेंटीमीटर प्राप्त होता है हम जानते हैं कि V पराबर M बटा D इन मानों को रखने पर हमें V पराबर 0.3837 घं सेंटीमीटर प्राप्त होता है मान ले की निक्षेपित पदार्द की मुटाई X सेंटीमीटर है हम जानते हैं कि X पराबर V बटा A इन मानों को रखने पर हमें X पराबर 7.67 गुणा 10 की घं सेंटीमीटर प्राप्त होता है धात्विक पातर पर निक्षेपित सिल्वर की मुटाई 7.67 गुणा 10 की घं सेंटीमीटर है बैटरियां कोई बैटरी जिसका विद्धित उर्जा के सरोत के रूप में प्रयोग होता है मुलता एक विद्धित रासाइनिक सेल है जिसमें रेडॉक्स अभिक्रिया की रासाइनिक उर्जा विद्धित उर्जा में रुपांतरित होती है बैटरी श्रेडिं क्रम में चुड़े तू या तू से अधिक गेलवेनी सेलों की वैवस्था को प्रदशित करता है बैटरी के आवश्य कुण है इनकी आयू लंबी होनी चाहिए बैटरी को हलका तथा सुसंबध होना चाहिए ये पुना आवेशित करने योगे होनी चाहिए प्रयोग में लाते समय इनकी वर्टता में अधिक परिवर्दन नहीं होना चाहिए बैटरियों के प्रकार विविदिव वैवसाईक बैटरियों को व्रिहत रूप से दो प्रकारों में वर्गिक्रित करते हैं प्रात्मिक बैटरियां प्रात्मिक बैट्रियां लंबी अवधी के बाद रासाइनिक अभिक्रिया के रुख जाने से निश्क्रिये हो जाती हैं, इसे पुना आवेशित या पुना प्रयोग में नहीं लाया जा सकता है, उधारन के लिए शुष्क सेल तथा मर्कुरी सेल संचायक बैट्रियां पुना आवेशित किया सकता है, तथा बैट्रिय को बार बार प्रयोग में लाया जा सकता है, उधारन के लिए लेड संचायक सेल, निकेल केडमियम संचायक सेल शुश्क सेल इस सेल में जिंक का बेलनाकार पात्र होता है जो एनोड का ही कारिक करता है इसका गैथोड कार्बन की छड़ होती है जो चूनित MNO2 तथा कार्बन से घिरी होती है इलेक्ट्रोडों के बीच का इस्थान अमोनियम क्लोराइड NH4Cl तथा ZNCl2 के नाम पेस से भरा होता है बेहतर विद्ध संपर्ग के लिए ग्रिफाइट की छड़को पीतल की टूपी पहना दी जाती है तथा बेलन को उपर से पिट्च से बंद कर दिया जाता है जिंक को वायूमंड लिए ऑक्सीजन से सुरक्षा देने के लिए जिंक पात्र को कार्ट बोर्ट से ढग दिया जाता है सेल का विभव लगभग एक तशमलाव पांच शूनने वोल्ट होता है शुष्क सेलों का टॉर्चों, ट्रांजिस्टर, रेडियों, घडियों इत्यादी में उप्योग होता है मर्कुरी सेल में जिंक मर्कुरी अमलकम का एनोड होता है तथा HGO तथा कार्बन का पेस्ट कैथोर्ट का कारे करता है वेद्रत अब घटे KOH तथा ZNO का एक पेस्ट है वे अपने विसर्जन के दोरान एक दशमलाव तीन पांच वोल्ट का आचर विभाव उत्पन करता है इसके जीवन काल में सेल का विभाव अचर रहता है क्योंकि समक्र सेल अभिकरिया में कोई भी ऐसा आयन नहीं होता है जिसकी सांद्रता विलियन में होने के कारण सेल की संपून कारे अवधी में बदल सकती हो मरक्यूरी सेल का हिर्दय पेस मेकरों, घड़ियों, कैमरों, श्रवन यंद्रों इत्यादी में व्रहत पैमाने पर प्रयोग होता है लेट संचायक बैटरी इसमें समानिता 6 वोल्टेक सेल श्रणी क्रम में जुड़े होते हैं प्रतेक सेल में एनोड इस्पंजी लेट से बना होता है तथा कैथोड लेट डाइयोकसाइड से भरा लेट का एक क्रिट है वैदुत अब घटे H2SO4 का विलियन है जो द्रविमान का 38 प्रतिशत होता है बैटरी के डिस्चार्ज के तौरान अभिक्रिया में सल्फियूरिक अमल की खपत होती है तथा जिसके परिणाम सरूप अमल का घनत्व गिरता है जब विलियन का घनत्व 1.209 ग्राम प्रति घन सेंटिमीटर के नीचे किरता है तो बैटरी को रिचार्ज करने की जरूरत पड़ती है जब किसी बाहे दिष्ट धारस रोच से बैटरी को विद्द उर्जा की आपूरती होती है तो सेल विद्द अभगटनी सेल की तरह कारे करता है तथा रासैनिक अभिकरिया होती है किन्तु एलेक्टरोड अभिकरियां बैटरी के डिस्चार्ज के दौरान होने वाली अभिकरिया के विपरेत अभिकरिया करती है शेल की धारा आउटपुट को बढ़ानी के लिए एनोड तथा क्यधोड को एक आंतर क्रम से वेवस्थिक किया जाता है तथा एक दूसरे से कुछालग पदार्थों के स्तरों से प्रथक कर दिया जाता है प्रतेक वोल्टेक सेल में विभवान तर लगभग दो वोल्ट की होती है जिससे आउटपुट बारा वोल्ट हो सके बैटरी के छे सेल श्रिणी क्रम में जुड़े होते हैं निकल, कैडमियम, सुंचाइक बैटरी इस प्रकार के सेल में एनूड कैडमियम का बना होता है तथा कैथोड में धातु ग्रेट होती है जिसमें निकल आकसाइड होता है वैदुद अब खटे के ओएच काविलियन है सेल की वोल्टेज लगभग 1.4 वोल्ट होती है बैटरी के डिशार्ज के दौरान कोई गैसी उत्पात नहीं बनता है तथा ठोस उत्पात बनता है जो इलेक्ट्रोन से चिपके होते हैं जिसे आविशन प्रक्रियाद्वारा पुना रूपांधरित कर लिया जाता है इन सेलों को प्योग व्रहत रूप से इलेक्ट्रोनिक खड़ियों तथा केलकुलेट्रों में होता है इंधन सेल इंधन सेल विद्ध रासाइनिक सेल है जिसमें आक्सिक रित होने वाले पदार्थ वैद्ध अपखट्टे या इलेक्ट्रोनिक पदार्थ नहीं होते हैं बलकि एक बाहता आपूर्थी करने वाले पदार्थ हैं जिसका उपयोग श्रावन यंत्र में इंधन के रूप में हो जकता है इंधन सेल इंधन की रासाइनिक उर्जा को बिना उश्मा इंजन के प्रियोग से सीधे विद्ध उर्जा में उरुपांध्रित करने की एक योगती है हाइडोजन जैसे पारंपरिक इंधन की नियंत्रित सतित आपूर्थी का आक्सीकरण एनोट पर तथा आक्सीजन जैसे देहन के पारंपरिक पोशक की आपूर्थी का अपचयन कैथोड पर होता है सेल में जब तक हाइडोजन तथा ओक्सीजन की आपूर्थी होती रहती है, सेल चलता रहता है इधन सेल किसी प्रकार की प्रदूशन समस्याएं उत्वन्न नहीं करता है संशारन संशारन वायु मंडल में उपस्थेद नमी तथा अन्य गैसों की अभिक्रिया द्वारा धातूँ को उनके अनेच्चिक योगिकों में रूपांतरित करने का मंद्य प्राक्रम है उधारन के लिए चांदी का बदरंग होना, लोहे में जंग लगना, कौपर पर हरी रंग का लेव चड़ना तथा लेट का अपनी चमक खोना संग्शारन की दर को प्रभावित करने वाले कारक हैं धातूँ की अभिक्रिया शीलिता, अशुद्धियों की उपस्थिती, भायू एवं नमी, धातू में तनाव तथा वैद्वत अपखट्टी की उपस्थिती जंग लगने के वैद्वत रासाइनिक सिध्धांत इस सिध्धांत के अनुसार लोहे के अशुद्ध सतह आक्सीजन तथा कारबन टायोक्साइड युक्त जल की उपस्थिती में लगू वैद्वत रासाइनिक सेल की तरह वहवाहर करता है इस प्रकार के सेल को संशारन सेल ही कहते हैं शुद्ध लुहा एनोड की तरह तथा अशुद्ध सतह कैथोड की तरह वहवार करता है नमी जिसमें अक्सीजन या कारबन डायोकसाइड खुले होते हैं वैदुद अब घटे विलियन की तरह कारे करता है एनोड पर आइरन परमाणों का आक्सी कराण होता है कैथोड पर ह की घात धन आयन द्वारा इलेक्ट्रोन ग्रहन कर लिया जाता है हाइटोजन परमाणों घुलित आक्सीजन को अपचैइद कर देता है इस प्रकार उत्पन फेरस आयन जल से होकर आइरन की सतह पर पहुंचता है और जहां इसका वायो मंड लिये आक्सीजन द्वारा फेरी कवस्था में आक्सी कराण होता है जो जंग का निर्माण करता है संग्शारन की रोक्था संग्शारन से धातूँं की सुरक्षा की कई विध्या हैं इन में से कुछ निम्न प्रकार की है अवरोधक सुरक्षा इस विधी में एक अवरोधक फिल्म आइरन तथा वायो मंड ल आक्सीजन तथा ननी के बीच रखी जाती है उत्सरक सुरक्षा इस विधी में आइरन सतह को किसी अधिक सक्रिय धातूँ की परस से आच्छा दित कर देते हैं तिन से आइरन का आच्छा दन तिन बहुत कम विद्धनात्मक होता है तथा इसका वायो में संग्शारन नहीं होता है जब तिन की परद को आइरन की सतह पर आरूपित किया जाता है तो ये जन्ग के विरुध सुरक्षित होता है विद्ध सुरक्षा इस विद्धी में आईरन को कुछ अधिक विद्ध सक्रिय धातू जैसे की मैकनीशियम, जिंक तथा अलिमिनियम से संपरकित किया जाता है जन्द विरूधी विल्यनों का उप्योग, ये शारिये फास्फेट तथा शारिये क्रुमेट के विल्यन है, विल्यनों की शारिये प्रक्रिती है एच पिलस आयनों की उपलब्दधा को रोकती है, जो आईरन के ऑक्सीकरण को FE2 प्लस में पूरा करता है क्या आप जानते हैं? सामाने तापमान पर आईरन का नमी की अनुबस्तिती में सही तरा से संक्शारण नहीं होता है वैदुद अबघटन स्थाई रूप से बाल हटाने की एक मात्रविधी है, जिसे खाते एवं आउशद प्रशासन ने मानिता प्रदान की है सर्वु प्रथम बैटरी अलेसेंद्रों वोल्टा ने 1798 इस्वी में बनाया प्राकृतिक जल में संक्शारण की दर साधारण दातु की सतह पर जल की कती बढ़ने से बढ़ने की प्रवृत्ति होती है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्शेप में तोहराएं वैदृत अपखटे या इसके जलिये विलियन में वैदृत धारा की प्रवासे होने वाले रासायनिक अपखटन के प्राक्रम को वैदृत अपखटन कहते हैं जब किसी वैदृत अपखट को किसी विलाइक में घोला जाता है या द्रव अवस्था में लिया जाता है तो ये दो आवेशित कड़ों में तूटता है जो आयन कहलाते हैं किसी इलेक्टृट पर निक्षेपिद मुक्त या घोले पदार्थों की मात्रा वैदृत अपखट विलियन या गलित प्रवाहित विद्धारा की मात्रा के समानुपाती होती है जब भिन भिन वैदुद अबघट से होकर वैदुद धारा की समान मात्रा को प्रवाहित किया जाता है तो इलेक्टोडों पर मुक्त पदार्थों की मात्राएं उनके रासायनिक तुल्यान के द्रविमान के समानुपाती होती हैं बैटरी श्रेणी क्रम में जुड़े दो या तो से अधिक गेलवेनी सेलों की वैवस्था को प्रदशित करता है संग्शार और वायु मंडल में उपस्थित नमी तथा अन्य कैसों की अभिक्रिया द्वारा धातुओं को उनके अनेचिक योगिकों में रोपांद्रित करने का मंद प्राक्रम है लोहे के अशुद सतह आक्सीजन तथा कारबन डायोकसाइड युक्त जल की उपस्थिती में लगू वैदूत रासाइनिक सेल की तरहा वैवहार करता है इस प्रकार के सेल को संग्शार और सेल भी कहते हैं